जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आप सभी को पता है हमारी 1000 क्वेश्चन की History की सीरीज चली हुई है। प्रीवियस पार्ट के अंदर हमने 100 क्वेश्चन डिस्कस किए थे और ये है हमारा पार्ट नंबर 2। इस पार्ट के अंदर हम नेक्स्ट 100 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं History के, और इस पार्ट में हमने कुछ न्यू क्वेश्चंस भी ऐड किए हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए, चाहे वो एग्जाम हो एसएससी का, चाहे रेलवे का हो, चाहे बैंक का हो, चाहे किसी भी लेवल का एग्जाम हो, सभी में मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अंग्रेजी संसद में भारत सरकार अधिनियम कब पारित हुआ था? तो ये हुआ था 1858। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1896 का अधिवेशन निम्नलिखित में से किसके लिए विख्यात है? तो 1896 के अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रीय गीत गाया गया था। और भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? वंदे मातरम। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ का अंश है और यह 1937 तक भारत का राष्ट्रीय गान रहा था। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? तो ये कहा जाता है सर चार्ल्स मेटकाफ को। और इनका कार्यकाल था 20 मार्च 1835 से 4 मार्च 1936, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और उन्होंने प्रेस को पूर्ण स्वतंत्रता दी थी, इसीलिए इनको भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता भी कहा जाता है। नेक्स्ट, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस घटना के विरोध में वापस कर दी थी? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। और रविंद्रनाथ टैगोर को 1915 में भारतीय सरकार, ब्रिटिश सरकार ने नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया था। तो इनको नाइटहुड की उपाधि कब दी गई थी? 1915 में। यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बार बार पूछा जाता है। नेक्स्ट, मुस्लिमों के लिए अलग मतदाता दल के लिए किस कांग्रेस अधिवेशन को जाना जाता है? तो ये जाना जाता है लखनऊ अधिवेशन 1916 और इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी अंबिका प्रसाद मजूमदार ने। नेक्स्ट, 116, भारत में पहली बार यूरोपीय बस्ती किस स्थान पर स्थापित की गई थी? तो ये की गई थी कोची के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है वुड डिस्पैच को। क्वेश्चन इस टाइप से पूछा गया था कि वुड डिस्पैच का संबंध किससे है? तो ये है शिक्षा से। नेक्स्ट, वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम और सशस्त्र अधिनियम किस वायसराय के द्वारा पारित किया गया था? तो ये किया गया था लॉर्ड लिटिन और इनका कार्यकाल था 1876 से 1880 और ये भारत के वायसराय थे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वायसराय की हत्या उनके कार्यकाल के दौरान की गई थी? तो ये थे Lord Mayo. Next, Lord Ripon ने हंटर आयोग का गठन किसके लिए किया था? तो ये किया था भारत में शिक्षा सुधार के लिए। लॉर्ड रिपन ने 3 फरवरी 1882 को सर विलियम हंटर की अध्यक्षता में शिक्षा आयोग का गठन किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे मराठा मैकियावेली कहा जाता है? तो ये कहा जाता है नाना फडणवीस। पेशवा शासन के दौरान नाना फडणवीस मराठा साम्राज्य के प्रभावशाली मंत्री और कूटनीतिज्ञ थे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट, श्रीरंगपट्टनम की संधि का संबंध किस युद्ध से है? Most important and most repeated question. तो इसका संबंध है तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध से। तीसरा एंग्लो मैसूर युद्ध के बाद आठ अठारह मार्च सत्रह सौ बहत्तर को श्रीरंगपट्टनम की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। इस संधि पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से लॉर्ड कॉर्नवालिस और हैदराबाद के निजाम का प्रतिनिधि, मराठा साम्राज्य का प्रतिनिधि और मैसूर शासक टीपू सुल्तान ने हस्ताक्षर किए थे। नेक्स्ट, महाद सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? ये न्यू क्वेश्चन है, तो इसका नेतृत्व किया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। महाद सत्याग्रह का नेतृत्व भीमराव अंबेडकर ने 20 मार्च 1927 को किया गया था और यह सत्याग्रह महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले में महाद नामक स्थान पर किया गया था। नेक्स्ट, गुलामगिरी नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी ज्योतिबा फुले ने। ज्योतिबा फुले ने अठारह सौ तिहत्तर में गुलामगिरी नामक पुस्तक लिखी थी। यह पुस्तक अमेरिका की दास प्रथा पर आधारित थी। नेक्स्ट, रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि किस वर्ष दी गई थी? तो पीछे भी आ चुका है 1915। नेक्स्ट, स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये थे जेबी कृपलानी। नेक्स्ट, किस समाजवादी नेता ने जेल से भागकर भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा लिया था? तो ये थे राम मनोहर लोहिया। ये आपका न्यू क्वेश्चन है। नेक्स्ट, बक्सर की लड़ाई के बाद बंगाल के नवाब की गद्दी पर किसे बिठाया गया था? तो ये बिठाए गए थे मीर जाफर। नेक्स्ट, हसन निजामी और फक ए मुदबीर किसके दर, दरबारी कवि थे? तो ये थे कुतुबुद्दीन ऐबक के। नेक्स्ट, मोहम्मद गोरी ने पहली बार भारत पर आक्रमण कब किया था? तो ये किया था 1175 के अंदर। नेक्स्ट, किस काल को मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो ये कहा जाता है जहांगीर के काल को। नेक्स्ट, किसका काल मुगल वास्तुकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? चित्रकला का पूछा जाए तो जहांगीर और वास्तुकला का पूछा जाए तो ये है शाहजहां। ठीक है, और किस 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 वास्तुकला का यहाँ पर निर्माण हुआ था? ताजमहल जो कि कहाँ पर है? आगरा के अंदर। लाल किला कहाँ पर है आपका? दिल्ली के अंदर। मोती मस्जिद कहाँ पर है? आगरा के अंदर। और जामा मस्जिद कहाँ पर है? दिल्ली के अंदर। शाहजहां काल को मुगल कला का वास्तु, मुगल वास्तुकला का स्वर्ण युग कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रख लीजिएगा इसको। नेक्स्ट, मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण कब किया था? तो ये किया था 712 के अंदर। मोहम्मद बिन कासिम ने 712 में भारत पर आक्रमण किया था। उस समय सिंध के राजा कौन थे? दाहिर। नेक्स्ट, अमोघ वर्ष किस वंश से संबंधित था? तो ये था राष्ट्रकूट वंश से और यह राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट, अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खान और थानेश्वर किसके दरबार में थे? तो ये थे अकबर के दरबार में। नेक्स्ट, किताबुल हिंद की रचना किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अलबरूनी ने की थी। अलबरूनी ने सर्वप्रथम भारतीय संस्कृति का अध्ययन किया था। अलबरूनी महमूद गजनवी के साथ भारत आया था और इसने किताब उल हिंद की रचना की थी। किसके साथ भारत आया था? महमूद गजनवी के साथ। नेक्स्ट, अलाई दरवाजा किसका प्रवेश द्वार है? तो ये है कुतुब मीनार का। अलाई दरवाजा कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार है। इसे 1311 के अंदर अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था। कब बनवाया था? 1311 के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित शहरों में से एक प्रसिद्ध रूमी दरवाजा कहाँ पर स्थित है? तो ये है आपका लखनऊ के अंदर। और वास्तुकला पूछी जाए किस वास्तुकला पर यह निर्मित है, तो यह निर्मित है अवधि वास्तुकला से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, मेहरुनिसा किस नाम से प्रचलित थी? तो इनको जाना जाता था नूर जहां के नाम से। नेक्स्ट, कबीर किसके शिष्य थे? तो ये थे रामानंद के। नेक्स्ट, अकबरनामा किस भाषा में थी? तो ये लिखी गई थी फारसी के अंदर और अकबरनामा की रचना की थी अबुल फजल ने। नेक्स्ट, औरंगजेब किस वाद्य यंत्र को बजाने में निपुण था? तो ये बजाता था वीणा। नेक्स्ट, मलेबिद और वेल्लूर के मंदिर किस वंश के राजाओं ने बनवाए थे? तो ये बनवाए थे होयसेल। ये आपका न्यू क्वेश्चन है। नेक्स्ट आता है आपका पंद्रह सौ छिहत्तर का वर्ष किस युद्ध के लिए प्रसिद्ध है? तो ये हुआ था हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर के अंदर राणा प्रताप और अकबर के सेनापति मान सिंह के बीच में हुआ था। नेक्स्ट, पानीपत का तीसरा युद्ध किन के बीच में हुआ था? तो ये हुआ था मराठा और अफगानों के बीच। नेक्स्ट, आगरा की कौन सी इमारत मॉस्को के सेंट कैथेड्रल की तरह है? तो ये है मोती मस्जिद। ये आपका न्यू क्वेश्चन है। नेक्स्ट चलते हैं, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? तो की थी दंती दुर्ग ने। काफी बार पूछा गया है एग्जाम के अंदर, ठीक है। और इसकी स्थापना इन्होंने की थी आठवीं सदी के अंदर। नेक्स्ट, सेन वंश की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी हेमंत सेन ने। <clears throat> नेक्स्ट, कृष्ण प्रथम जो राष्ट्रकूट वंश का राजा था उसने निम्नलिखित में से क्या बनवाया था? तो इन्होंने बनवाया था एलोरा के शिव मंदिर। नेक्स्ट, वल्लभी काल किस काल को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है गुप्त काल को। ये आपका न्यू क्वेश्चन है। नेक्स्ट, सोमपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी धर्मपाल ने। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध की मां महामाया किस वंश से थी? तो ये थी कोल्य वंश से और इनका विवाह क्षत्रिय शाक्य वंशी राजा शुद्धोधन से हुआ था। नेक्स्ट, विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विकास किसने करवाया था? तो ये करवाया था धर्मपाल ने। नेक्स्ट, नालंदा विश्वविद्यालय का विकास किसके काल में हुआ था? तो ये हुआ था कुमारगुप्त के शासन काल में। और कुमारगुप्त गुप्त वंश का राजा और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का पुत्र था। ये क्वेश्चन पूछा गया था एनटीपीसी के अंदर, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का पुत्र कौन था? तो ये था कुमारगुप्त। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में कौन सा ग्रंथ बताता है? तो ये बताता है सुत्त पिटक। नेक्स्ट, हिंदी में तो ये है कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा। ये नारा किसने दिया था? बाल गंगाधर तिलक ने। बार बार पूछा जाता है एग्जाम में, लेकिन आपसे थोड़ा सा घुमा के पूछा जाए कि स्वराज हा माझा जन्मसिद्ध अधिकार आहे आणि तो मी मिलान मिला विनाच, मराठी में यह घोषणा बाल गंगाधर तिलक ने किस स्थान पर की थी? ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो ये की थी कोर्ट के अंदर, ठीक है। नोट्स के अंदर पूछ देख लेते हैं क्या दिया गया। यह कथन बाल गंगाधर तिलक ने कोर्ट में उस समय कहा था जब राजद्रोह के आरोप में उन्हें सात वर्ष की सजा दी गई थी। इसके बाद तिलक को छह वर्ष के कारावास के लिए मांडले जेल भेज दिया था। वहां पर यह कथन दिया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। नेक्स्ट, बौद्ध धर्म का महायान और हीनयान में विभाजन किस संगति में हुआ था? तो ये हुआ था चतुर्थ संगति के अंदर।
और यह बहत्तर ईस्वी में कश्मीर के कुंडलवन में हुई थी। इसकी अध्यक्ष इसकी अध्यक्षता वसुमित्र और उपाध्यक्ष थे आपके अशव घोष। नेक्स्ट, प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे महाकश्यप। बार बार एग्जाम पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो ये थे लॉर्ड कैनिंग और इनका कार्यकाल था अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ। कार्यकाल बहुत पूछे जाते हैं आजकल एग्जाम में, ठीक है। तो जितने भी आपको बताए जा रहे हैं सभी को आप याद रखिएगा। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध के गृह त्याग को कौन सा चिन्ह बताता है? तो बताता है घोड़ा। नेक्स्ट, भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव और जय गोपाल किस षड्यंत्र में शामिल थे? तो ये सारे शामिल थे लाहौर षड्यंत्र में। नेक्स्ट, आजाद हिंद फौज की स्थापना किस देश में की गई थी? तो ये हुई थी सिंगापुर के अंदर। सुभाष चंद्र बोस और रास बिहारी बोस ने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग और इंडियन नेशनल आर्मी, जिसको बोलते हैं आज़ाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में कब की थी? 1943 में। नेक्स्ट, गुरुमुखी लिपि किस सिख गुरु के द्वारा शुरू की गई थी? ये की गई थी सिखों के दूसरे गुरु गुरु अंगद देव के द्वारा। नेक्स्ट, बंगाल का अंतिम स्वतंत्र नवाब किसे माना जाता है? तो माना जाता है सिराजुद्दौला को। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय गान पहली बार कब गाया गया था? ये आपका एनटीपीसी के अंदर पूछा गया था, तो 1911 में कलकत्ता अधिवेशन के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट, प्लासी की लड़ाई का स्थान प्लासी वर्तमान में किस राज्य में स्थित है? तो यह है आपका पश्चिम बंगाल, ठीक है। नेक्स्ट, वेदों की ओर लोटो का नारा किसने दिया था? तो ये दिया था आपका स्वामी दयानंद सरस्वती ने, ठीक है। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने अठारह सौ पिचहत्तर ईस्वी में की थी। नेक्स्ट, बहमनी साम्राज्य की राजधानी क्या थी? तो ये थी गुलबर्गा। नेक्स्ट, ये आपका एसएससी में पूछा गया था, तुंगभद्रा के तट पर कौन सा साम्राज्य विकसित हुआ? तो ये हुआ था आपका विजयनगर और इसकी स्थापना हरिहर और बुक्का दो सगे भाइयों ने की थी और यह मध्यकाल का सबसे बड़ा हिंदू साम्राज्य था। नेक्स्ट, राणा कुंभा ने चित्तौड़ का विजय स्तंभ किस युद्ध में विजय के बाद बनवाया था? तो ये बनवाया था सारंगपुर के युद्ध में विजय होने के बाद चित्तौड़ का विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था राणा कुंभा ने। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन काफी कम बच्चों को पता होगा, रुकैया बेगम किस मुगल शासक की पत्नी थी? तो ये थी अकबर की, ठीक है। रुकैया बेगम मुगल शासक अकबर की पहली पत्नी थी जो पंद्रह सौ सत्तावन से सोलह सौ पाँच तक अकबर की पत्नी रही। रुकैया बेगम ने रुकैया बेगम के पिता हसन मिर्जा अकबर के चाचा और हुमायूं के सबसे छोटे भाई थे। नेक्स्ट, रजिया सुल्तान किसकी पत्नी थी? तो ये थी अल्तुनिया की। नेक्स्ट, खिज्जर खां ने किस वंश की स्थापना की थी? तो इन्होंने की थी सैयद वंश की। नेक्स्ट, तालीकोटा का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था पंद्रह सौ पैंसठ। नेक्स्ट, नोट्स के अंदर देख लेते हैं, तालीकोटा का युद्ध विजयनगर साम्राज्य और डेक्कन सल्तनतों के संयुक्त सेनाओं के बीच पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था, जिसमें विजयनगर के सेनापति सदाशिव राय की हार हो गई थी। नेक्स्ट, औरंगजेब के समय राजपूत विद्रोह कब हुआ था? तो ये हुआ था सोलह सौ नवासी। राजपूत विद्रोह सोलह सौ नवासी में हुआ था। राजपूत विद्रोह हिंदुओं पर जजिया कर लगाने के कारण हुआ था। नेक्स्ट, शाहजहां की मृत्यु कब हुई थी? तो ये हुई थी सोलह सौ छियासठ।
नेक्स्ट, पालखेड़ का युद्ध कब हुआ था? आज तक तो पूछा नहीं गया है, आने वाले एग्जाम से पूछा जा सकता है। तो पालखेड़ का युद्ध हुआ था 1728 के अंदर। पालखेड़ का युद्ध बाजीराव और हैदराबाद के निजाम उल मुल्क की सेनाओं के बीच 1728 में हुआ था, जिसमें निजाम की बुरी तरह से पराजय हो गई थी। नेक्स्ट, जब्ती प्रथा और दहशाला प्रथा किसने शुरू करवाई थी? तो ये करवाई थी टोडरमल ने, ठीक है। और टोडरमल अकबर का राजस्व मंत्री था। नेक्स्ट, मीनाक्षी मंदिर का निर्माण किस काल में हुआ था? तो ये हुआ था पांड्य काल के अंदर। नेक्स्ट, चांदी का टंका और तांबे का जीतल किसने चलवाया था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट, मुगल काल में न्याय का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? तो ये होता थे काजी उल कुजात। नेक्स्ट, मुगल शासक महमूद शाह को किस नाम से जाना जाता था? तो ये जाने जाते थे रंगीला के नाम से। नेक्स्ट, बाबरनामा मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई थी? तो लिखी गई थी चगताई भाषा के अंदर। नेक्स्ट, कुतुब मीनार का नाम किस नाम पर रखा गया था? तो बख्तियार काकी के नाम पर रखा गया था। कुतुब मीनार का नाम कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर रखा गया था, जो कि सूफी संत थे। कुतुब मीनार को इल्तुतमिश ने पूरा करवाया था। नेक्स्ट, बोगज कोई अभिलेख कहाँ खोजा गया था? तो ये खोजा गया था टर्की के अंदर। नेक्स्ट, ऋग्वेद का एक मंडल किसके लिए समर्पित है? तो ये सोम के लिए समर्पित है। नेक्स्ट, विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस गांव में था? ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आपको सोचना पड़ेगा। तो ये था अंतिंचक गांव के अंदर, ठीक है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय प्राचीन भारत का एक श्रेष्ठ विश्वविद्यालय था। इसकी स्थापना पाल राजा धर्म, धर्मपाल ने की थी और इसे बख्तियार खिलजी ने नष्ट किया था। नेक्स्ट, महायान बौद्ध धर्म ग्रंथों में भविष्य बौद्ध किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है मैत्रेय को। नेक्स्ट, जूनागढ़ अभिलेख में किस शक राजा का नाम दर्ज है? तो यह है रुद्र दामन का। जूनागढ़ अभिलेख कहाँ पर है? यह है गुजरात के जूनागढ़ के अंदर। इसमें शक राजा रुद्रदामन का नाम है। इसमें वर्णन है कि सुदर्शन झील का पुनः निर्माण रुद्रदामन ने करवाया था, जो मौर्य द्वारा निर्मित थी। नेक्स्ट, चतुर्थ बौद्ध संगति किसके समय में हुई थी? तो ये हुई थी कनिष्क के समय में। नेक्स्ट, सातवाहन वंश के राजा किस राजा ने गाथा सप्तशती, ये आपका एनटीपीसी के अंदर पूछा गया था, तो ये राजा हाल ने की थी। नेक्स्ट, 1802 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ बसाई की संधि पर किसने हस्ताक्षर किए थे? तो ये किए थे बाजीराव द्वितीय ने। नोट्स के अंदर देख लेते हैं यहाँ पर ये पॉइंट आपका, बसाई की संधि 31 दिसंबर 1802 को हुई थी। यह संधि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और बाजीराव द्वितीय के बीच में हुई थी। नेक्स्ट, दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो ये हुआ था 7 सितंबर 1931 को। नेक्स्ट आता है आपका All India Trade Union Congress की स्थापना में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो निभाई थी लाला लाजपत राय ने, ठीक है। और इसकी स्थापना हुई थी 31 अक्टूबर 1920 को बॉम्बे के अंदर। नेक्स्ट, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान केसरी नामक समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो ये किया था बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट, 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना किस स्थान पर की गई थी? तो ये हुई थी ढाका के अंदर। नेक्स्ट, 1924-25 के बैकॉम सत्याग्रह में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो ये निभाई थी के केलापन ने। ये आपका न्यू क्वेश्चन है। नोट्स के अंदर देख लेते हैं, यह सत्याग्रह त्रावणकोर में छुआछूत के विद्रोह में हुआ था। गुरुवायूर इस आंदोलन के प्रमुख नेता थे। उन्होंने गांधी जी की प्रार्थना पर अनशन समाप्त किया था। नेक्स्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने वायसराय की कार्यकारी परिषद से इस्तीफा दे दिया था? तो ये दिया था शंकरन नायर ने। नेक्स्ट, चंद्रशेखर आजाद की शहादत किस तारीख को हुई थी? तो ये हुई थी 27 मार्च 1931 को। तो दोस्तों ये था हमारा पार्ट नंबर टू, जिसके अंदर आपके साथ हमने हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।